Hello everyone, welcome back to your own channel. आज हम करने जा रहे हैं आपकी वर्कशीट नंबर फोर, विषय विज्ञान कक्षा दस, हमारी डेट बारह जुलाई के लिए, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की वर्कशीट में हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के बारे में। वैसे तो ये टॉपिक हम पिछली जो क्लास है हमारी नाइन्थ क्लास में भी इसका इंट्रोडक्शन कर चुके हैं, लेकिन फिर से कुछ चीज़ें हैं जिनको रिवाइज कर लेते हैं जो हमें पता होनी चाहिए, ठीक है। तो अब आप सोच रहे होंगे कि इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन क्या है और ये कहाँ पर होते हैं। तो देखो, जैसा कि हम जानते हैं कि जो डाल्टन है, डाल्टन की प्रतिपादित किया था उन्होंने कि जो परमाणु है वो अविभाज्य होता है, मतलब हम उसको और छोटा नहीं कर सकते, वो इतना ज़्यादा छोटा है होता है कि हम अब आप उसको और छोटा नहीं कर सकते, ठीक है। बाद में वैज्ञानिकों ने यह खोजा गया कि परमाणु के भीतर इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन कण होते हैं, ठीक है। बाद में क्या पाया गया कि परमाणु के अंदर ही इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन ये सब होता है। तो जो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है उनको हम क्या बोलते हैं, अवपरमाणु कण भी कहते हैं, ठीक है। तो आइए इन जो अपरमाणु कण है इनके बारे में हम जानते हैं। सबसे पहले आता है इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन की खोज वैज्ञानिक जे जे थॉम्सन ने की थी, ठीक है। इलेक्ट्रॉन को जे जे थॉम्सन, ये आपको याद रहनी चाहिए कि किसकी खोज किसने की थी, ठीक है, बहुत ज़रूरी है, वन मार्क में क्वेश्चन आपका आ जाता है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन की खोज वैज्ञानिक जे जे थॉम्सन ने की और इलेक्ट्रॉन को ई चिन्ह द्वारा प्रदर्शित किया जाता है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन का सिंबल क्या है, ई, ठीक है, इसे ई को दर्शाते हैं। इलेक्ट्रॉन पर ऋण आवेश होता है, मतलब माइनस का साइन होता है इस पे, ठीक है। इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर और निश्चित कक्ष में गति करते हैं। जैसे ये आपका नाभिक है, नाभिक में तो क्या क्या होते हैं, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन होते हैं, और इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, इसके चारों तरफ ऐसे घूमते हैं, ठीक है। ये क्या होते हैं, कक्ष होते हैं, इन कक्षा को कोश भी कहते हैं हम, ठीक है। उसके बाद आता है प्रोटॉन। प्रोटॉन की खोज किसने की थी, कौन से वैज्ञानिक ने की थी, गोल्डस्टीन ने की थी, ठीक है। प्रोटॉन को हम किससे दर्शाते हैं, पी चिन्ह से दर्शाते हैं। प्रोटॉन कैसा होता है, धनावेश होता है, मतलब पॉजिटिव वाला होता है, ठीक है। प्रोटॉन परमाणु के नाभिक में स्थित होता है, जो ये नाभिक होता है उसके अंदर प्रोटॉन होता है और न्यूट्रॉन भी इसी के अंदर होता है। ये क्या है, देखो ये परमाणु दिखाया हुआ है यहाँ पे, ये क्या है, परमाणु दिखाया हुआ है, ठीक है। उसके बाद है न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी, वैज्ञानिक जेम्स चैडविक ने की थी। न्यूट्रॉन की खोज चैडविक ने की थी। न्यूट्रॉन को हम एन चिन्ह से दर्शाते हैं, ठीक है। न्यूट्रॉन उदासीन है, मतलब इस पर कोई आवेश नहीं होता, ना माइनस का होता ना प्लस होता, ना धनावेश होता ना ऋणावेश होता, ठीक है, उदासीन होता है ये। तो न्यूट्रॉन भी कहाँ होता है, नाभिक के अंदर स्थित होता है। यहाँ पे अभी मैंने बताया था ना, दोनों ही यहाँ होते हैं। देखो जो नीले वाले हैं वो न्यूट्रॉन है और जो ऑरेंज वाले हैं वो प्रोटॉन है, ठीक है, दोनों नाभिक के अंदर स्थित होते हैं। क्लियर। अब आते हैं हमारे अभ्यास प्रश्न पे जो आज आपकी वर्कशीट में आपको करना है। छोटा सा अभ्यास है। पहला आपका प्रश्न है रिक्त स्थान भरो। रिक्त स्थान में पहला है प्रोटॉन पर डैश आवेश होता है। कैसा आवेश होता है, धनावेश होता है, ठीक है। कैसा होता है, धनावेश होता है, पॉजिटिव होता है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन पर डैश आवेश होता है, कैसा होता है, ऋणावेश, मतलब नेगेटिव, माइनस वाला। थर्ड है डैश ने न्यूट्रॉन की खोज की। किसने न्यूट्रॉन की खोज की, जेम्स चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज की। जेम्स चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज की। डैश ने इलेक्ट्रॉन की खोज की। किसने की इलेक्ट्रॉन की खोज, जे जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन की खोज की, ठीक है।
दूसरा प्रश्न है, निम्न सारणी को भरिए। आवेश इलेक्ट्रॉन पे कैसा होता है? ऋण मतलब माइनस में। प्रोटॉन पे धनावेश होता है, पॉजिटिव, और न्यूट्रॉन क्या होता है? उदासीन, इस पे कोई भी आवेश नहीं होता, ना प्लस ना माइनस, ठीक है। स्थिति बताओ, देखो ये इलेक्ट्रॉन की चारों ओर, ये यहाँ पे एक साथ लिखा हुआ है, ठीक है, ये ई अलग है, नीचे देखो मैं हिला के भी दिखा देती हूँ थोड़ा सा, ये दिख रहा है ना, ये आपको लिखना है किसमें, इलेक्ट्रॉन में, यहाँ पे बीच वाले में, ठीक है, इस तरीके से, क्लियर। अब देखो उसके बाद है प्रोटॉन, प्रोटॉन का चिन्ह बताओ क्या होता है? प्रोटॉन का चिन्ह होता है, सॉरी प्रोटॉन कहाँ पर होता है स्थित? नाभिक में, और न्यूट्रॉन कहाँ स्थित होता है? ये भी नाभिक में होता है, ठीक है। तो प्रोटॉन न्यूट्रॉन दोनों नाभिक में होते हैं और इलेक्ट्रॉन कहाँ होता है? नाभिक के चारों ओर, ठीक है। चिन्ह, इलेक्ट्रॉन का चिन्ह क्या होता है? ई, प्रोटॉन का होता है पी और न्यूट्रॉन का होता है एन, क्लियर। तो ये हो गया आपका दूसरा प्रश्न। अब आते हैं हमारे तीसरे प्रश्न पे। तीसरा प्रश्न है, न्यूट्रॉन पर धनावेश होता है, है ना, यहाँ पे धना लिखा हुआ है, आप भी धन कर लेना, ठीक है। न्यूट्रॉन पर धनावेश होता है नहीं, इस पे तो होता ही नहीं है ना, ये तो उदासीन होता है, तो ये क्या है? असत्य है, क्लियर। सेकंड है, इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर घूमता है, बिल्कुल घूमता है, अभी हमने देखा ना नाभिक के चारों ओर घूमता है, तो लिखोगे सत्य, ठीक है। प्रोटॉन पर धनावेश होता है, प्रोटॉन कैसा होता है? पॉजिटिव प्लस वाला होता है, धनावेश होता है, तो क्या लिखोगे? सत्य, बिल्कुल सही है। चौथा है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन नाभिक में स्थित होते हैं, बिल्कुल, जो इलेक्ट्रॉन है वो चारों तरफ घूमते हैं और प्रोटॉन न्यूट्रॉन नाभिक के अंदर स्थित होते हैं, तो ये क्या होगा? सत्य, ठीक है। उसके बाद है जेम्स चैडविक ने प्रोटॉन की खोज की। किसने की थी प्रोटॉन की खोज? प्रोटॉन की खोज तो ई ई गोल्डस्टीन ने की थी। जेम्स चैडविक ने तो क्या किया था? न्यूट्रॉन की खोज की थी, ना कि प्रोटॉन की। तो ये क्या है? असत्य है, ठीक है। तो ये तीन क्वेश्चन आज आपकी वर्कशीट में आपको गिवन थे साइंस की में, विज्ञान की में। कोई भी डाउट है आपको किसी भी क्वेश्चन में या पूरी वर्कशीट में, तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं। और अगर आपको लेक्चर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को लाइक कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.